नमस्कार। आज मैं आपको भगवान के भक्त की एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। किसी गांव में एक कसाई रहता था। उस कसाई का नाम सदना था। सदना बहुत ही ईमानदार था। सदना धार्मिक प्रवृत्ति का था। उसकी छोटी सी दुकान थी। वह मांस बेचकर ही अपना जीवन यापन करता था। वह अपनी भक्ति में लीन रहता था। सदा ही भगवान का नाम कीर्तन करता रहता था। सदना कोई भी काम करता, लेकिन उसके मुख से सदा ही भगवान का नाम निकलता और वह हमेशा भगवान का नाम गुनगुनाता रहता। वो भगवान के नाम कीर्तन में मस्त रहता था। यहाँ तक कि मांस को काटते बेचते हुए भी वह भगवान का नाम गुनगुनाता रहता था। उसकी भक्ति देखकर भगवान बहुत प्रसन्न थे। भगवान के मन में आया कि मैं सदना कसाई के साथ ही रहूं। तब भगवान ने एक उपाय सोचा। एक दिन सदना अपनी ही धुन में कहीं जा रहा था तो उसके पैर से कोई पत्थर टकरा गया। वह वहीं रुक गया और देखने लगा। उसने देखा एक काले रंग के गोल पत्थर से उसका पैर टकराया है। उसने वह पत्थर उठा लिया और जेब में अपने पास रख लिया। उसने सोचा कि यह पत्थर मांस तौलने के काम आएगा। जब सदना वापस आया तो उसने वापस आकर वह पत्थर मांस के वजन को तौलने के काम में लगाया। कुछ ही दिनों में उसने समझ लिया कि यह पत्थर कोई साधारण नहीं है। जितना भी वजन उसको तौलना होता, पत्थर उतने ही वजन का हो जाता। धीरे धीरे यह बात गांव में फैलने लगी कि सदना कसाई के पास वजन करने वाला पत्थर है। वह जितना चाहता है पत्थर उतना ही तौल देता है। किसी को एक किलो मांस देना होता तो तराजू में उस पत्थर को एक तरफ डालने पर दूसरी ओर एक किलो का मांस ही तुलता। अगर किसी को दो किलो देना होता तो वह पत्थर दो किलो ही तौलता। इस चमत्कार के कारण उसके यहाँ लोगों की भीड़ जुटने लगी। भीड़ जुटने के साथ ही सदना की दुकान की बिक्री भी बढ़ गई। सदना बहुत खुश रहने लगा। बात एक शुद्ध ब्राह्मण तक भी पहुंची। हालांकि वह ऐसी अशुद्ध जगह पर नहीं जाना चाहते थे जहां मांस कटता हो या बिकता हो, किंतु चमत्कारिक पत्थर को देखने की उत्सुकता उस ब्राह्मण को सदना की दुकान तक खींच लाई।
दुकान से थोड़ी दूर खड़े होकर उसने सदना कसाई को मांस तोलते देखा। ब्राह्मण ने देखा कि कैसे वह पत्थर हर प्रकार के वज़न को बराबर तोल रहा था। तब ब्राह्मण के ध्यान से देखने पर उसके शरीर के रोए खड़े हो गए। भीड़ के छटने के बाद वह ब्राह्मण सदना कसाई के पास आया। उस ब्राह्मण को अपनी दुकान में आया देखकर सदना कसाई प्रसन्न भी हुआ और उसे आश्चर्य भी हुआ। तब सदना कसाई ने बड़ी नम्रता से ब्राह्मण को बैठने के लिए स्थान दिया और ब्राह्मण से पूछा कि वह उनकी क्या सेवा कर सकता है। तब ब्राह्मण बोले, तुम्हारे इस चमत्कारिक पत्थर को देखने के लिए ही मैं तुम्हारी दुकान पर आया हूँ। या यूँ कहें कि ये चमत्कारी पत्थर ही मुझे खींचकर तुम्हारी दुकान तक ले आया है। बातों ही बातों में ब्राह्मण ने सदना कसाई को बताया कि जिसे पत्थर समझकर तुम मांस तोल रहे हो, वास्तव में वो शालिग्राम जी हैं, जो कि भगवान का स्वरूप है। शालिग्राम जी को इस तरह गले कटे मांस के बीच में रखना व उनसे मांस तोलना बहुत बड़ा पाप है। सदना बड़ी ही सरल प्रकृति का भक्त था। ब्राह्मण की ऐसी बातें सुनकर सदना को लगा कि अनजाने में मैं तो बहुत पाप कर रहा हूँ। अनुनय विनय करके सदना ने वह शालिग्राम उन ब्राह्मण को दे दिया और ब्राह्मण से कहा कि आप तो ब्राह्मण हैं, आप ही इनकी सेवा परिचर्या करके इन्हें प्रसन्न करें। मेरे योग्य कुछ सेवा हो तो मुझे अवश्य बताएँ। वो ब्राह्मण उस शालिग्राम शिला को बहुत सम्मान से घर ले आए। घर आकर उन्होंने श्री शालिग्राम को स्नान करवाया, पंचामृत से अभिषेक किया व पूजा अर्चना आरंभ कर दी। कुछ दिन बीत जाने के बाद उस ब्राह्मण के स्वप्न में श्री शालिग्राम जी आए तथा ब्राह्मण से कहा, हे ब्राह्मण, मैं तुम्हारी सेवाओं से प्रसन्न हूँ, किंतु तुम मुझे उसी कसाई के पास छोड़ आओ, जहाँ से तुम मुझे लेकर आए हो। स्वप्न में ही ब्राह्मण ने इसका कारण पूछा तो भगवान ने उत्तर दिया कि तुम मेरी पूजा अर्चना करते हो, मुझे अच्छा लगता है, परंतु जो भक्त मेरे नाम का गुणगान कीर्तन करते रहते हैं, उनको मैं अपने आप को भी बेच देता हूँ। सदना तुम्हारी तरह मेरी पूजा अर्चना नहीं करता, परंतु वह हर समय मेरा नाम गुनगुनाता रहता है, जो मुझे बहुत अच्छा लगता है।
इसीलिए तो मैं उसके पास गया था। ब्राह्मण अगले ही दिन सदना कसाई के पास जाता है। वह उसको प्रणाम करके सारी बात सदना कसाई को बताता है। तब ब्राह्मण ने श्री शालिग्राम जी को सदना कसाई को सौंप दिया। ब्राह्मण की बात सुनकर सदना कसाई की आंखों में आंसू आ जाते हैं। मन ही मन सदना कसाई ने मांस बेचने और खरीदने के कार्य को बंद करने की सोची और उसने मन में निश्चय किया कि यदि मेरे ठाकुर को कीर्तन पसंद है तो मैं अधिक से अधिक समय नाम कीर्तन ही करूंगा। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिए जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। धन्यवाद।